हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham classes पे। जैसा मैंने आपको कहा था बजट करवाते हुए कि बजट के अंदर जितनी भी स्कीम्स अभी आ रही हैं उन सभी को हम लोग कवर करेंगे। तो एक स्कीम ऐसी है जिसका जिक्र बार-बार बजट के अंदर हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट स्कीम उन्होंने बना दी है, थी नहीं पर उन्होंने बना दी है, मतलब बजट के अंदर इसका काफी जिक्र हुआ है, तो ये ऑब्वियस है काफी इंपॉर्टेंट बन जाती है, जिसका नाम है lakhpati didi yojana. ये जो पूरी स्कीम की सीरीज हम लोग चला रहे हैं ये UPSC के एस्पिरेंट्स के लिए, SSC के एस्पिरेंट्स के लिए, NABARD grade A, RBI grade B, इन सभी एग्जामिनेशन के लिए काफी यूजफुल होने वाली है, ठीक है, क्योंकि डिटेल में हम लोग इसको कवर करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक और जानकारी मैं दे दूं, हमारे बैच पर SSC general awareness targeted 2024 का बैच चल रहा है हमारी ऐप पर, parcham classes की ऐप पर आप लोग एनरोल कर सकते हो। इसके अंदर जितने भी जनरल अवेयरनेस के सब्जेक्ट्स हैं like polity, economy, history, static GK, geography, सब कुछ आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में पहले ही मिल जाएगा। यानी आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग उनको आगे पीछे करके या जितनी भी बार आप वीडियोस को देखना चाहो आप देख सकते हो। और इसके साथ आपको प्रैक्टिस सेट्स मिलेंगे topic wise, mock test question papers आपको मिल रहे हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कैसे पूछे गए हैं उन प्रीवियस ईयर, पिछले 5 साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस भी आपको करवाया जाएगा। और अगर कोई डाउट आता है तो लाइव इंटरेक्शन करके गूगल मीट के थ्रू आप हमारे फैकल्टीज से मिल सकते हैं और अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। तो ये पूरा जो 2024 का प्रोसेस है ये आपको बताया है। बाकी की जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहां पे जानकारी ले सकते हो। तो देखते हैं है क्या इस स्कीम के अंदर। इस स्कीम के अंदर देखो अभी क्या किया थी, तो ये बहुत पुरानी स्कीम, लेकिन अभी क्या किया, रिसेंटली जो बजट आया इंटरिम बजट 2024 का, उसके अंदर प्रधानमंत्री जी ने इसका बेस बढ़ा दिया। बेस बढ़ाने का मतलब क्या है कि पहले केवल 2 करोड़ महिलाओं को इसमें कवर कर रहे थे, अब इसके अंदर 3 करोड़ महिलाओं को कवर कर रहे हैं। यानी ये काफी इंपॉर्टेंट स्कीम हमारे लिए हो जाती है और करंट के लिहाज से भी और वैसे भी काफी इंपॉर्टेंट स्कीम ये है। तो 2 करोड़ से 3 करोड़ का टारगेट जो है वो बढ़ा दिया है। पहले 2 करोड़ महिलाओं को एम्पावर करना था, अब टारगेट ले लिया है 3 करोड़ महिलाओं को एम्पावर करेंगे, जिसमें से 1 करोड़ महिलाएं ऑलरेडी बेनिफिट ले चुकी है। ठीक है, देखते हैं इसके अंदर है क्या। देखो इसका ये जो लॉन्च हुई थी ना, ये 15 अगस्त 2023 को लॉन्च हुई थी lakhpati didi Scheme. ठीक है, 15 अगस्त 2023 को लॉन्च हुई थी। इसका गोल है आज के दिन 3 करोड़ विमेन्स को सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से, सेल्फ हेल्प ग्रुप की 3 करोड़ महिलाओं को एम्पावर करना है। ठीक है, इसको एक्सटेंड किया है रिसेंट इंटरिम बजट के अंदर। टारगेट क्या है, इनकी सस्टेनेबल इनकम करनी है, मतलब कि इनकी इनकम सस्टेन्ड रहे। ऐसा नहीं है एक बार योजना चल रही है तो इनकम आ गई और योजना बंद होते इनकम चली जाए, ऐसा नहीं। इनकम को सस्टेन्ड रखना है कितना, 1 lakh plus per household per year.
एक साल में ये महिलाएं प्रत्येक घर में एक लाख से ज्यादा तनख्वाह आ चुक आ सके, एक साल की है, एक महीने की नहीं है, याद रखोगे। एक साल में एक लाख प्लस इनकम ये प्राप्त कर सके पर हाउस होल्ड, पर विमेन नहीं, पर हाउस होल्ड। तो ये टारगेट रखा है। मेथड क्या है, इनको मल्टीपल स्किल ट्रेनिंग्स दी जाएंगी, प्लम्बिंग का काम सिखाया जाएगा, वीविंग का काम सिखाया जाएगा, यानी कि मल्टीपल लाइवलीहुड एक्टिविटीज के अंदर इनको इंक्लूड करेंगे, वैल्यू चेन इंटरवेंशंस के अंदर इनको इंक्लूड करेंगे। इस तरीके से इनकी कमाई को बढ़ाया जाएगा। ट्रेनिंग किसकी देंगे? प्लम्बिंग की, एलईडी बल्ब मेकिंग की, ड्रोन ऑपरेशंस की, टेलरिंग की, वीविंग की, इस तरीके की ट्रेनिंग्स इन महिलाओं को दी जाएगी। सपोर्ट कैसे होगी? Opportunities to earn income using acquired skills. अब जो ये स्किल इन्होंने अक्वायर की है, जो ट्रेनिंग हमने दी है, यानी भारत सरकार ने दी है, इनको अपॉर्चुनिटीज दी जाएगी कि अब आप इससे पैसा कमाइए। ठीक है, implementation कौन कर रहा है, कैसे हो रहा है? Ministry of rural development, ministry of rural development इसकी nodal ministry है, वो सारा implementation का काम देख रहे हैं। और दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल रूरल मिशन के अंदर ये जो स्कीम है, ये इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ये जो स्कीम है उसके ही सब पार्ट इसको माना जा रहा है। ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसकी nodal ministry है और ये Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission with the whole of government approach for rural economic transformation, पूरे गांव की इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो स्कीम आई थी डे एनआरएलएम जिसको कहते हैं, उसी का ही सब पार्ट है lakhpati didi scheme. अब इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है? एक तो विमेन्स को एम्पावर करना है, इसका प्राइमरी गोल तो क्या है, विमेन्स को एम्पावर करना है, फाइनेंशियली सेल्फ सफिशिएंट बनाना है विमेन्स को। ठीक है, फिर उनकी स्किल डेवलप करनी है ताकि वो अपने पैरों पे सस्टेनेबली खड़ी रह सके। ऐसा नहीं है जब तक स्कीम चल रही है तब तक तो उनके पास काम है और स्कीम जाते ही काम चला जाए, ऐसा नहीं है। ठीक है, स्किल डेवलप की जाएगी, प्लम्बिंग की स्किल, टेलरिंग की स्किल, वीविंग की, एलईडी बल्ब मेकिंग की, ड्रोन ऑपरेशन की और कुछ इक्विपमेंट्स को रिपेयर करने की, यानी रिपेयरिंग की स्किल्स जो है वो इनको दी जाएगी और जिससे इनको एंटरप्रेन्योरशिप की आगे काम मिलेगा। इनकम जनरेशन कैसे होगा? इनकम जनरेशन कैसे होगा? इनका माइक्रो एंटरप्राइज स्टार्ट करवाया जाएगा, छोटी छोटी इनकी दुकानें, सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से छोटी छोटी इनकी दुकानें स्टार्ट करवाई जाएंगी, जिससे ये एक साल में कम से कम एक लाख प्लस पैसा कमा सके। ठीक है, और इनका इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो इनहेंस हो सके। एक्सपेंशन, एक्सपेंशन क्या हुआ है? अभी इंटरिम बजट 2024 के अंदर पहले दो करोड़ महिलाओं को इंक्लूड किया जा रहा था, अब तीन करोड़ महिलाओं को इसमें इंक्लूड किया जा रहा है। ठीक है, तो ये एक्सपेंशन की चीजें हैं। एलिजिबल, एलिजिबल कौन है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? एक तो आप किसी ना किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी होनी चाहिए, जितनी भी महिलाएं हैं वो किसी ना किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप की एक्टिव मेंबर होनी चाहिए। अब कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ शब्द है एक्टिव मेंबर, कुछ लोग क्या करते हैं एनजीओ में नाम लिखवा लेते हैं कि कल को UPSC के इंटरव्यू में बताने में मार्क्स मिलेंगे, हम उस एनजीओ में काम कर रहे हैं या उस एनजीओ से सोशल सर्विस से हम बिलोंग कर रहे हैं।
तो ऐसे ही कुछ लोग सेल्फ हेल्प ग्रुप में रजिस्टर तो करवा लेते हैं खुद को, पर कभी जाते ही नहीं, कुछ काम कर ही नहीं रहे हैं। तो क्या कहा जा रहा है यहाँ, आप एक्टिव मेंबर होने चाहिए, वहां पे जाके काम वाम आप कर रहे हो, ठीक है। और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिएगा आपको, domicile certificate, Aadhaar card, ration card, income proof और बैंक डिटेल्स, ये रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं। भारत के नागरिक हो आप तो एलिजिबिलिटी पूरी कर रहे हो। एप्लीकेशन प्रोसेस के अंदर क्या होगा, देखो क्या होगा। एक तो विमेन जो है, जो भी इंटरेस्टेड विमेन है, जो इस स्कीम में आना चाहती है, lakhpati didi बनना चाहती है, तो इस स्कीम के अंदर वो सेल्फ हेल्प ग्रुप की पार्ट होनी चाहिए, पहली चीज। और इसके अंदर क्या होगा, बाकी चीजें जो है, जो भी एडिशनल इंफॉर्मेशन इनको चाहिए वो एडिशनल इंफॉर्मेशन ये आंगनवाड़ी सेंटर पे जाके प्राप्त कर सकती हैं कि कैसे क्या आगे काम होगा। फिर इसके बाद इंपैक्ट और रिकॉग्निशन, इस स्कीम ने अभी तक क्या अचीव कर लिया है, 2023 में शुरू हुई है। एक करोड़ विमेन्स जो है रूरल एरिया के अंदर ऑलरेडी इस स्कीम से फायदा उठा चुकी है। इसने बहुत सारी महिलाओं को, विमेन को एम्पावर किया है और सेल्फ रिलायंस उनके अंदर लेके आए हैं, ठीक है। महिलाओं के पार्टिसिपेंट्स को, महिलाओं के अचीवमेंट्स को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, उनको एक पहचान मिलती है, उनको सम्मान मिलता है और बाकी महिलाओं के लिए भी इंस्पिरेशन का ये काम है। इससे हमारे देश में एंटरप्रेन्योरशिप का कल्चर डेवलप होगा और जो रूरल कम्युनिटीज हैं वो एम्पावर होंगी, ठीक है। तो ये काम के लिए इस स्कीम को लेके आए हैं। Strategic focus of the interim budget, इस इंटरिम बजट में इसके ऊपर स्ट्रैटेजिक फोकस रहा है, काफी ज्यादा फोकस रहा है। क्या इंटरिम बजट 2024-25 जो अभी आया है फाइनेंशियल ईयर का, एक और बात बता दूं जिसको नहीं पता, बजट की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, बहुत शॉर्ट अगर देखना है तो ऋचा मैम ने उसको कवर किया था और बहुत डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना है तो मैंने सिर्फ बजट की वीडियो ली थी। मैम ने करंट अफेयर के अंदर बजट को इंक्लूड किया, सारे पॉइंटर्स बताए थे, हाईलाइट्स बताए थे और मैंने जो है उसको डिटेल में लिया हुआ है। तो दोनों ही, हम दोनों की ही वीडियो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, आप लोग वहां जाके देख सकते हो, ठीक है। तो इंटरिम बजट 2024-25 जो फाइनेंशियल ईयर का है, इसके अंदर महिलाओं को, मतलब जिनको मार्जिनल सेक्शन माना जाता है, मार्जिनलाइज्ड ही रहती है, विमेन है, एस सी एस टी है, ये सब मार्जिनलाइज्ड ग्रुप पे ही रहते हैं, ठीक है, ट्राइबल कम्युनिटी है। तो इन मार्जिनलाइज्ड सेक्शन, सोसाइटी की मार्जिनलाइज्ड सेक्शन को एम्पावर करना है, विमेन्स, यूथ, फार्मर, पुअर, इन सभी को एम्पावर करने की कसम इस इंटरिम बजट में खाई है भारत सरकार ने, जो हर बार खाते हैं। By targeting these core sectors, the government aims to promote inclusive growth and development. ये क्या कहता है? कोर सेक्टर्स को टारगेट करते हुए, these are core sectors ना, इन कोर सेक्टर्स को टारगेट करते हुए government aims to promote inclusive growth. Inclusive growth को प्रमोट करना है, डेवलपमेंट को ग्रोथ करना है। इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब क्या है? सबको इंक्लूड कर देना है, महिलाओं को, बुजुर्गों को, यूथ को, पुअर को, फार्मर को, सबको इंक्लूड कर देना है। तो इंक्लूसिव ग्रोथ भारत में लानी है। कंक्लूजन पे आ गए।
lakhpati didi scheme जो है ये एक सिग्निफिकेंट स्टेप है महिलाओं को, रूरल एरिया की महिलाओं को एम्पावर करने के लिए। Skill development, income generation, broader inclusion इससे देश के अंदर होगा, प्रॉस्पेरियस बनेगा हमारा नेशन, हमारा नेशन ज़्यादा सेल्फ रिलायंट बनेगा, अपने यहाँ पे पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा, नेशनल इनकम बढ़ेगा, जिससे स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ इंप्रूव होगा। Expansion of the scheme in the interim budget, ये जो है, ये जो एक्सपेंशन हुआ है इसने स्कीम को और ज्यादा महिलाओं की कमिटमेंट टुवर्ड वुमेन और ज्यादा अंडरस्कोर कर दी है, यानी इंपॉर्टेंस दिखा दी बजट से आ, सरकार की नजरों में महिलाओं की क्या इंपॉर्टेंस है वो बता दिया है। ठीक है, तो एक बार हम स्कीम एट अ ग्लांस पढ़ लेते हैं मोटा मोटा कि हमने पढ़ा क्या है। देखो objective क्या है, रूरल एरिया की विमेन्स को एम्पावर करना एंटरप्रेन्योरशिप के थ्रू और स्किल डेवलपमेंट के थ्रू। टारगेट क्या है, दो करोड़ पहले था, अब तीन करोड़ महिलाओं को बेनिफिशियरीज इंक्रीज कर दिए हैं, दो करोड़ से तीन करोड़। स्किल डेवलपमेंट, प्लम्बिंग का, टेलरिंग का, वीविंग का, एलईडी बल्ब मेकिंग का, ड्रोन ऑपरेशन और रिपेयर्स, ये सारी स्किल्स उनको दी जाएगी। इनकम गोल क्या है, हर साल एक लाख प्लस पर हाउस होल्ड पैसा कमाना। एलिजिबिलिटी क्या है, सेल्फ हेल्प ग्रुप की एक्टिव मेंबर होनी चाहिए। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या है, domicile certificate, Aadhaar card, ration card, income proof, bank details. ठीक है, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, लोकल आंगनवाड़ी सेंटर पे जाके आप सारी इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हो। इंपैक्ट क्या हुआ है, एक करोड़ महिलाएं ऑलरेडी एम्पावर हो चुकी है, उनको सम्मान मिला है, उनको पहचान मिली है। स्ट्रेटेजिक फोकस ये है कि जो इस बार इंटरिम बजट आया है, भारत सरकार ने कहा है विमेन का, यूथ का, फार्मर का, पुअर का, इन सब का हमको ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये सारी बात थी स्कीम के बारे में। अब एक इंपॉर्टेंट जानकारी, कोई भी स्टूडेंट जो बिल्कुल ही नया है, जिसने अभी अभी अपनी तैयारी शुरू की है, बिगिनर है, मैं उसको भी इंक्लूड कर रही हूं, यानी बिल्कुल जीरो से मैंने दो सब्जेक्ट्स को parcham classes पे पढ़ाया है, एक इकोनॉमी और दूसरा पॉलिटी। जिसने आज तक इकोनॉमी नहीं पढ़ी, साइंस बैकग्राउंड साइंस बैकग्राउंड के जितने स्टूडेंट्स होते हैं इकोनॉमिक्स का ई भी नहीं पता होता, बहुत बहुत ज्यादा दिक्कत होती है उनको इकोनॉमिक्स पढ़ने में। तो इकोनॉमिक्स को बहुत जीरो से और पॉलिटी को भी बहुत जीरो से मैंने समझाया है और बहुत हाई लेवल का समझाया है। तो प्लीज आप लोग इनरोल कर सकते हैं इस इन कोर्सेज के अंदर। ठीक है, सारे बैचेज आपको रिकॉर्डेड मिलेंगे, पीडीएफ्स आपको मिलेंगी साथ में जिनको आप डाउनलोड कर सकते हो। बाकी की जानकारी जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ऐप पर पहुंच के बाकी जानकारी ले सकते हो। ठीक है, तो आज का क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन देखिए, question of the day, what is the main objective of Lakhpati Didi scheme? इस स्कीम का मेन objective क्या है? Providing free education to girls, promoting women's political participation, creating prosperous women entrepreneurs in villages या offering health care services to rural women. बहुत आसान सा सवाल है, स्कीम को समझने के बाद बहुत आसानी से आप इसको कर दोगे और उम्मीद करती हूँ आपको ये स्कीम अच्छे से समझ आ गई है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर एक और बजट की इंपॉर्टेंट स्कीम के साथ। Thank you so much, take care, bye bye.